जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Indian Air Force को अपनी new combat uniform Indian Air Force के डे यानी कि 8 अक्टूबर 2020 को मिल गई है। इसकी स्पेसिफिकेशंस क्या है और ये हमारे Indian Air Force के कॉम्बैट रोल्स के लिए कैसे सूटेबल रहेगी, तो इसके बारे में आज की इस क्लास में हम फुल एनालिसिस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। 8 अक्टूबर 2022 जब हमारी Indian Air Force अपनी 90th एनिवर्सरी मना रही है, तो इसी दिन chief of the air staff Vivek Ram Chaudhari ने Indian Air Force के नए कॉम्बैट uniform को अनवील कर दिया है और ये हमारा Indian Air Force का न्यू डिजिटल कैमोफ्लॉग अब हमारे Indian Air Force के जवानों के लिए New Combat Uniform के रूप में काम करेगा। इसी साल 15 जनवरी 2022 को आर्मी डे परेड में इंडियन आर्मी ने भी अपने new army digital camouflage uniform को अनवील किया था और उसी की तर्ज पर अब हमारी Indian Air Force भी अपने सेना के लिए New Combat Uniform जो कि आपका पूरी तरीके से डिजिटल कैमोफ्लॉग है उसको लेकर आई है। इस टाइप के जितने भी डिजिटल कैमोफ्लॉग uniform होते हैं उनको हम किसी भी आपके टेरेन में स्पॉट करना काफी कठिन हो जाता है, जिससे कि हमारे फोर्स के जवान अपने आप को किसी भी टेरेन में सुरक्षित रख सकते हैं। इस बार का जो Indian Air Force का New Combat Uniform आया है वो आपका स्क्वायर की शेप में है और उसकी जो फैब्रिक डिजाइनिंग की गई है काफी वो बेहतरीन है। साथ ही साथ हमारे Indian Air Force के जवान इस कॉम्बैट uniform को पहनकर ग्राउंड ड्यूटी आसानी से कर सकेंगे। साथ ही साथ किसी भी टेरेन में, चाहे वो आपका डेजर्ट हो, माउंटेन, फॉरेस्ट, सिटी हो, आसानी से अपने वर्किंग को अंजाम दे पाएंगे। इंडियन आर्मी की जो न्यू uniform थी उसको भारत की National Institute of Fashion Technology यानी कि NIFT के द्वारा डिजाइन और डेवलप किया गया था और इसी के तर्ज पर हमारे Indian Air Force के New Combat Uniform को भी बनाया गया है, जिसको अभी आप देख पा रहे हो। तो ये आपका काफी बेहतरीन डिजाइन का है, जिससे कि हमारे Indian Air Force को काफी एडवांटेज किसी भी आपकी टेरेन, किसी भी वेदर कंडीशन में आपका मिल सकेगा। मीडिया से बात करते हुए Indian Air Force के ऑफिसर ने कहा कि जो हमारे Indian Air Force का New Combat Uniform का कलर है, शेड है, वो हमें किसी भी uniform में बेहतर तरीके से वर्क करने के लिए और भी उत्साहित करता है और इसको हम पहनकर काफी लाइटर भी महसूस करते हैं और बेहतरीन तरीके से हम अपना कार्य कर सकते हैं। इस बार की जो आपकी कॉम्बैट uniform आई है वो काफी लाइटर है और मोर ब्रीथेबल फैब्रिक से डिजाइन आपकी की गई है, जिससे कि हम आसानी से इसको पहन भी सकें और किसी भी वेदर कंडीशन में इफिशिएंटली वर्क भी कर सकें।
ये uniform मैन एंड वुमेन दोनों ही के लिए, जिससे कि वो अपनी ग्राउंड ड्यूटी की ऑपरेशन काफी आसानी से कर सकेंगे। हम सभी जानते हैं कि जो हमारे गरुड़ कमांडोज रहते हैं, जो कि indian air force के सबसे स्पेशल फोर्सेस हैं, उनके लिए भी ये आपका डिजाइन किया गया, जिसमें आपके न्यू बूट्स और यूनिफॉर्म्स आया हुआ है। इससे पहले कि आप यहाँ पर हमारे गरुड़ कमांडोज की uniform देख सकते हो, उसकी डिजाइन पहले ऐसी थी, अब जो है चेंज करके कुछ इस टाइप की कर दी गई है। सैटरडे यानी कि आज का दिन 8 अक्टूबर 2022, जब हमारे indian air force अपना 90th एनिवर्सरी मना रही है, तो इस uniform को शोकेस किया गया है, जिसके लिए ये जो फंक्शन था काफी सबसे इंपॉर्टेंट रहा था। हमारे indian air force के डे में भारत की राष्ट्रपति भी शरीक हो रही हैं। ये uniform काफी यूनिक है क्योंकि इसकी डिजाइन जो है काफी आपकी डिजिटल कैमोफ्लेज के न्यू मॉडर्न पर आपकी बेस्ड है, जिससे कि हम बेहतर तरीके से किसी भी कंडीशन में अपना वर्क कर पाएंगे। काफी lighter और काफी स्ट्रॉन्गर इसका fabric होने के कारण इसको हम काफी लंबे वक्त तक जो है पहन भी सकते हैं और इसका यूज कर भी सकते हैं। किसी भी आपके versatile कंडीशन में ये uniform सबसे सूटेबल रहती है, चाहे वो आपका नॉर्थ ईस्ट का जंगल का इलाका हो या फिर आपके राजस्थान का रेतीला इलाका हो। अब ये New Combat Uniform हमारे indian air force में शामिल हो गई है, तो आप सभी जितने भी हमारे यंग एस्पिरेंट्स हैं जो कि indian air force में जाने का अपना सपना देखते हैं, अब आपको भी कॉम्बैट रोल्स के लिए ये uniform दी जाएगी और इसको आप पहन के काफी प्राउड महसूस करोगे। अपने एसएसबी इंटरव्यू और अपने रिटन एग्जामिनेशन की तैयारी करने के लिए आप सभी SSBCrackExams के इंटरव्यू Online Courses में एनरोल हो सकते हो। सभी कोर्सेज के बंडल्स और टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं और कोर्सेज में इनरोल होने से पहले आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट इस वॉरियर 10 कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट सभी कोर्सेज पे मिल जाए। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।